Welcome to our channel Nature's Sketchbook. सामने दिखाई देने वाला यह जीव जो हमारे आसपास पाए जाने वाले मवेशियों की तरह दिखाई दे रहा है, यह Indian Bison है, जिसे गौर के नाम से भी जानते हैं। भारतीय Bison या गौर भारत में पाई जाने वाली जंगली मवेशियों की सबसे बड़ी प्रजाति है। दुनिया में गौर पूरे दक्षिण पूर्व एशिया में पाए जाते हैं, जिनमें से लगभग पचासी परसेंट से ज़्यादा आबादी भारत में पाई जाती है। भारत में ये पश्चिम घाट क्षेत्र में बहुत अधिक पाए जाते हैं। मुख्य रूप से नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, मासिनागुड़ी राष्ट्रीय उद्यान तथा बिलीगिरी रंगना हिल्स यानी कि बी आर हिल्स के क्षेत्र में ज़्यादा पाए जाते हैं। इनकी कुछ आबादी बर्मा और थाईलैंड में भी पाई जाती है। अगर इनके आवास की बात करें तो सदाबहार वन और आर्द्र पर्णपाती वन मुख्य रूप से इनके आवास स्थान हैं। ये शाकाहारी जीव होते हैं। इन्हें चरने वाला जानवर भी कहते हैं। ये सुबह जल्दी और शाम में देर से भोजन करते हैं। गौर को एक सामाजिक प्राणी माना जाता है, जो ज़्यादातर झुंड में पाए जाते हैं। घास के मैदानों का विनाश और व्यावसायिक रूप से महत्वपूर्ण पौधों का वृक्षारोपण इन चरने वाले जीवों के लिए भोजन की कमी का खतरा उत्पन्न कर देता है। भोजन की कमी और आवास की हानि के कारण इन्हें असुरक्षित लुप्तप्राय जानवरों की श्रेणी में रखा गया है। Thanks for watching.